एक कप कॉफी बनाने में कितने लोग लगते हैं? हम में से कई लोगों के लिए बस थोड़ी देर टहलना और जल्दी जल्दी पानी डालना ही काफी है। लेकिन यह सरल स्टेपल एक विश्वव्यापी प्रक्रिया का परिणाम है, जिसकी लागत और जटिलता आपकी कल्पना से कहीं अधिक है। इसकी शुरुआत सुदूर कोलंबियाई शहर पीटालीटो जैसी जगह से होती है, जहाँ पारिवारिक खेतों में कॉफी के पेड़ों की साफ सुथरी पंक्तियों के लिए जगह बनाने के लिए साफ सुथरे स्थानीय जंगल हैं। इन झाड़ी जैसे पौधों को सबसे पहले इथियोपिया में पालतू बनाया गया था और अब पूरे भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में इसकी खेती की जाती है। प्रत्येक झाड़ी छोटे छोटे जामुनों से भरी होती है जिन्हें कॉफी चेरी कहा जाता है। चूँकि फल एक ही शाखा पर अलग अलग समय पर पक सकते हैं, इसलिए उन्हें हाथ से तोड़ना सबसे अच्छा है। लेकिन फल को संसाधित करने की प्रत्येक खेत की अपनी विधि होती है। पीटालीटो में हार्वेस्टर ऊंचाई पर सुबह से शाम तक कड़ी मेहनत करते हैं। अक्सर बहुत कम मजदूरी के लिए प्रति शिफ्ट 25 किलोग्राम से अधिक उठाते हैं। कर्मचारी अपनी चुनी हुई चेरी को गीली मिल में पहुंचाते हैं। ये मशीन फलों से बीज को अलग करती है और फिर उन्हें घनत्व के आधार पर क्रमबद्ध करती है। सबसे भारी स्वादिष्ट बीज मिल के निचले भाग में डूब जाते हैं, जहाँ उन्हें एकत्र किया जाता है और एक या दो दिनों के लिए पानी के टब में फर्मेंट के लिए ले जाया जाता है। फिर कर्मचारी बचे हुए फलों को धोते हैं और बीजों को सूखने के लिए बाहर रख देते हैं। कुछ फार्म इसके लिए मशीनों का उपयोग करती हैं, लेकिन पीटालीटो में बीजों को बड़े जालीदार रैक पर फैलाया जाता है। अगले तीन हफ्तों में कार्यकर्ता बीजों को समान रूप से सुखाने के लिए नियमित रूप से रेक करते हैं। कॉफी बीन्स के सूख जाने के बाद एक ट्रक उन्हें कई विशेष मशीनों के साथ पास की मिल में ले जाता है। एक एयर ब्लोअर घनत्व के आधार पर बीजों को फिर से क्रमबद्ध करता है, छलनी उन्हें आकार के अनुसार फिल्टर करती है और एक ऑप्टिकल स्कैनर रंग के अनुसार क्रमबद्ध करता है। यहाँ पर क्यू ग्रेडर कहे जाने वाले पेशेवर भूनने और पकाने के लिए फलियों के नमूने का चयन करते हैं। कपिंग प्रक्रिया में वे कॉफी की गुणवत्ता निर्धारित करने के लिए उसके स्वाद, सुगंध और माउथफील का मूल्यांकन करते हैं। ये विशेषज्ञ फलियों को एक ग्रेड देते हैं और उन्हें जहाज के लिए तैयार करते हैं। कर्मचारी स्टील शिपिंग कंटेनरों पर 70 किलोग्राम तक सूखे और छांटे गए कॉफी बीन से भरे बोरे लोड करते हैं। प्रत्येक कंटेनर 21 मैट्रिक टन तक कॉफी ले जाने में सक्षम होता है। उष्ण कटिबंधीय बंदरगाहों से 25 से अधिक लोगों द्वारा संचालित मालवाहक जहाज दुनिया भर में कॉफी का परिवहन करते हैं, लेकिन संयुक्त राज्य अमेरिका की तुलना में कोई भी देश अधिक कॉफी का आयात नहीं करता है। अकेले न्यूयॉर्क शहर में हर दिन लाखों कप की खपत होती है।
कोलंबिया से न्यू जर्सी तक की लंबी यात्रा के बाद हमारी कॉफी बीन्स सीमा शुल्क से गुजरती हैं। एक बार जब डॉक वर्कर्स कंटेनर को उतार देते हैं तो 18 पहिया वाहनों का एक बेड़ा कॉफी को पास के गोदाम में और फिर एक रोस्ट्री में पहुंचाता है। यहाँ फलियाँ एक भुनने वाली मशीन में जाती हैं, जिसे धातु की भुजा से हिलाया जाता है और गैस की आग से गर्म किया जाता है। आसपास के सेंसर कॉफी की नमी के स्तर, रासायनिक स्थिरता और तापमान की निगरानी करते हैं, जबकि प्रशिक्षित कॉफी इंजीनियर इन स्तरों को 12 मिनट के रोस्टिंग चक्र के दौरान हाथों से समायोजित करते हैं। ये प्रक्रिया बीज के भीतर तेल छोड़ती है, जिससे बीज गहरे भूरे रंग और समृद्ध सुगंध के साथ पीसने योग्य, शराब बनाने योग्य फलियों में बदल जाते हैं। भूनने के बाद कार्यकर्ता फलियों को पांच पाउंड के बैग में पैक करते हैं, जिसे वैन का एक बेड़ा शहर भर के कैफे और दुकानों में पहुंचाता है। कॉफी अब इतनी करीब है कि आप इसकी गंध महसूस कर सकते हैं, लेकिन अंतिम चरण के लिए इसे और अधिक सहायता की आवश्यकता है। प्रत्येक कॉफी कंपनी का एक प्रमुख खरीदार होता है जो दुनिया भर से बीन्स का सावधानी पूर्वक चयन करता है। लॉजिस्टिक्स टीमें बीन डिलीवरी मार्गों का प्रबंधन करती हैं और शहर भर के बहादुर बरिस्ता कई जल्दबाजी करने वाले ग्राहकों को ये कैफीन युक्त अमृत परोसते हैं। कुल मिलाकर कॉफी को उसके इच्छित गंतव्य तक पहुंचाने में सैकड़ों लोग आवश्यक होते हैं और इसमें यात्रा को संभव बनाने वाले बुनियादी ढांचे को बनाए रखने वाले हर किसी की गिनती नहीं है। इनमें से कई खतरनाक परिस्थितियों में कम वेतन पर काम करते हैं और कुछ को बिल्कुल भी भुगतान नहीं किया जाता। जबकि हम इस वस्तु के पीछे के वैश्विक नेटवर्क पर आश्चर्यचकित हो सकते हैं, आइए ये सुनिश्चित करें कि हम इसे बनाने वाले लोगों की तुलना में अंतिम उत्पाद को अधिक महत्व न दें। दुनिया के अन्य पसंदीदा पेय चाय के बारे में आपको क्या कुछ मालूम है? ये कहां से आई और ये इतनी लोकप्रिय कैसे हुई? इस वीडियो से जानिए चाय के प्राचीन इतिहास के बारे में।